अस्सलाम वालेकुम, welcome to my official YouTube channel. आज चौथा दिन था टेस्ट मैच का, तो इंडिया ने जैसे डोमिनेट किया इंग्लैंड टीम को, नज़र भी आ गया। पहली इनिंग से जैसे टॉस हारे हैं इंग्लैंड टीम, तो इंडियन टीम ने डोमिनेट करना शुरू कर दिया। बैटिंग की परफॉर्मेंस देख लें आप, बॉलिंग की परफॉर्मेंस देख लें, फील्डिंग की परफॉर्मेंस देख लें, तीनों शोबों में इंडियन टीम ने डोमिनेट किया और कामयाब हुए उसमें। टेस्ट मैच जीते हैं, एक एक से सीरीज़ बराबर हो गई हुई है और उस परफॉर्मेंस बड़ी ज़बरदस्त रही है। रिस्पॉन्ड बड़ा अच्छा किया है सब लड़कों ने और स्पिनर्स ने स्पेशली बात करूँगा, अश्विन की बात करूँगा, जैसे उसने पहली इनिंग में पाँच आउट की हैं, फिर दूसरी इनिंग में पटेल ने पाँच आउट की हैं। देखिए किसी एक पे डिपेंड नहीं करे इंडियन टीम स्पिनर्स, ये खासियत है इंडियन टीम की जिसकी वजह से कम बैक भी किया और एक जीती हुई टीम को हराया टेस्ट मैच, क्योंकि टॉस भी जीते हुए थे, ये एडवांटेज हुआ है इंडियन टीम को। टॉस बड़ा डिपेंड करता है इंडिया में, तो वो टॉस इंडियन टीम जीती है, तो जिसकी वजह से प्रेशर में इंग्लैंड टीम आई है और मेरे ख्याल से उठने नहीं दिया इंडियन इंडियन टीम ने। इम्पोर्टेंट टेस्ट मैच है और कांटेदार क्रिकेट हो रही है और मज़ेदार क्रिकेट हो रही है। स्पिनर्स को भी खेलना एक आर्ट होना चाहिए। जैसे एशियन टीम जाती है बाहर तो उनको जैसे पिचेस मिलती हैं, बाउंसी सीमिंग पिचें मिलती हैं तो खेलते हैं। ऐसे ही जब बाहर की टीम आती है कोई एशिया में, जैसे इंडिया में आती है, तो उनके लिए भी एक चैलेंज होता है। तो मेरे ख्याल से उस चैलेंज पे तो पहले टेस्ट मैच में तो इंडिया हार गई थी, लेकिन यह है कि डोमिनेट किया इंग्लैंड टीम ने, लेकिन क्रिकेट देखने का मज़ा आ रहा है। और जैसे अश्विन की परफॉर्मेंस आप डिस्कस करते हैं कि जैसे उसने सौ भी किया मैच में, आठ आउट भी किए हैं, प्लेयर ऑफ द मैच भी हुआ है, डिज़र्व करता था क्योंकि मैच जीते हुए थे, फिर मुश्किल था रन्स करने, दूसरी इनिंग में सौ किया और चार सौ ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड एटी टू टारगेट दिया इंग्लैंड टीम को, जो इंग्लैंड टीम के लिए बड़ा मुश्किल है। कोई भी टीम होती बहुत मुश्किल होना था। फिर जैसा पिच खेल रहा था, स्पिनर्स को कितनी हेल्प मिल रही थी, तो वो पूरा फ़ायदा उठाया इंडियन स्पिनर्स ने। पटेल ने जैसे पांच आउट किए हैं दूसरी इनिंग में और इंग्लैंड टीम 164 पे ऑल आउट हो गई। तो अच्छा डेब्यू रहा है पटेल का। पहला टेस्ट मैच नहीं खेल सका था इंजरी की वजह से, दूसरा टेस्ट मैच फिट हुआ तो टीम में चेंजिंग की, खिलाया, तीन चेंजिंग की थी इंडियन टीम ने, तो इंग्लैंड टीम ने चार से पाँच चेंजिंग की, तो वो फ़ायदेमंद नहीं हुई, इंडियन टीम को फ़ायदेमंद हुई और काम आई और टीम जीत भी गई। लेट्स सी कि अगले टेस्ट मैच में क्या रोटेशन पॉलिसी होती है दोनों टीमों की। मेरा नहीं ख्याल कि इंडियन टीम इतनी ज़्यादा चेंजिंग करेंगे जितनी इंग्लैंड टीम करेगी, उन्होंने पॉलिसी ऐसी बनाई हुई है अपनी। तो टेस्ट मैच जीतने के बाद एक एक सीरीज़ बराबर हो गई, अभी दो टेस्ट मैच है, तीसरा टेस्ट मैच डे नाइट है, तो बड़ा ज़रूरी है इंग्लैंड टीम के लिए भी जीतना ये दोनों टेस्ट मैच और फाइनल के लिए, चैम्पियनशिप के फाइनल के लिए क्वालिफाई करना बड़ा बड़ी ऑनर की बात है। तो इसलिए ज़रा कंपटीशन बड़ा ज़बरदस्त हुआ हुआ, क्रिकेट देखने का भी मज़ा आ रहा दोनों साइडों से, बैटिंग देखने का मज़ा आ रहा है। मेन चीज़ ये है कि ऐसी पिच पे बैटिंग करना बड़ा मुश्किल काम है, फास्ट बॉलर्स के लिए बड़ा मुश्किल काम है ऐसी पिच पे बॉलिंग करना, स्पिनर्स डोमिनेट करते हैं। तो ये चीज़ नज़र आ रही है कि किस चीज़ को टैकल करना है, कि किस चीज़ को डोमिनेट करना है, तो ये चीज़ नज़र आ रही है। इंडियन की बैटिंग है, बॉलिंग भी उतनी ज़बरदस्त है, स्पिनर्स उतनी ज़बरदस्त है जैसे परफॉर्मेंस दी है। ये खासियत है इंडियन टीम में, कंप्लीट पैकेज है। बैटिंग आप कर लें, ऑलराउंडर देख लें, स्पिनर्स देख लें, तो वो भी पूरा रिस्पॉन्ड दे रहे हैं और अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, मैच जितवा के दे रहे हैं। इससे अच्छी बात क्या है इंडियन टीम के लिए। विराट कोहली ने कैप्टनसी बड़ी ज़बरदस्त की है, जहाँ जिसको चेंज किया उसने ब्रेक थ्रू दिलवाया, विकटें लेके दी, तो ये खासियत रही है कैप्टनसी में भी। और ख़ुद की परफॉर्मेंस भी, जैसे दूसरी इनिंग में बैटिंग की है, 62 रन्स बड़े ज़रूरी थे उसके लिए, और टीम आउट हो गई हुई थी फिर भी स्कोर बहुत बड़ा था, लेकिन यह है कि टाइम बहुत इत, इतना टाइम पड़ा हुआ था तो बैटिंग करना बड़ा ज़रूरी था। फॉलोन तो बचा गए थे इंग्लैंड टीम, लेकिन यह है कि इंडिया ने ठीक किया, फॉलोन भी हो जाता तो इंडियन ने बैटिंग करनी थी, क्योंकि अभी जैसे बैटिंग शुरू हुई थी तीन दिन पड़े हुए थे, तो इसलिए बैटिंग की। और चौथे दिन जैसे मैच ख़त्म कर दिया, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और इंडियन टीम ने जैसे कम बैक किया, मेरा नहीं ख्याल कि अब इंग्लैंड टीम डोमिनेट कर सकती है इंडिया टीम को, क्योंकि फॉर्म में आए हुए हैं, बैट्समैन भी है, स्पिनर्स भी फॉर्म में, फास्ट बॉलर्स भी। सुराज जैसे कम बैक किया, अच्छी बॉलिंग की है, ईशांत शर्मा ने जैसे आउट की हैं, तो ये चीज़ नज़र आई इंडियन टीम की बॉलिंग की। और किसी एक पे डिपेंड नहीं कर रही, ये अच्छी चीज़ है किसी भी टीम के लिए। अश्विन ने अगर पांच आउट किए हैं पहली इनिंग में, दूसरी इनिंग में डेब्यूटन पटेल ने आउट किए हैं, तो ऐसी परफॉर्मेंस मिक्स कर रहे हैं तो वो टीम हमेशा कामयाब होती है। और जैसे इस टेस्ट मैच में टीम इंडिया हुई है, तो let's see तीसरे टेस्ट मैच में क्या होता है। डे नाइट टेस्ट मैच है, बड़ा इंपॉर्टेंट टेस्ट मैच है इंग्लैंड के लिए भी, इंडिया के लिए भी। ये सीरीज़ जीतना बड़ा इम्पोर्टेंट है अब, क्योंकि पहला टेस्ट मैच हारे हुए हैं, अफोर्ड नहीं कर सकेंगे, नहीं तो आपको पता है कि न्यूजीलैंड के साथ फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, कौन सी टीम फाइनल में जाएगी। फाइनल बड़ा कांटेदार होगा, लॉर्ड्स में खेला जाएगा। तो क्रिकेट देखने का मज़ा आ रहा है। टेस्ट क्रिकेट जो हम लोग बहुत कम देखते थे, लोग भी कम आते थे, लेकिन यह है कि पिछली तीन चार जो सीरीज़ हुई हैं, ऑस्ट्रेलिया वाली, पाकिस्तान साउथ अफ्रीका की, इंग्लैंड श्रीलंका की, इंग्लैंड इंडिया की, तो ये मज़ा आ रहा है टेस्ट क्रिकेट देखने का। रियल क्रिकेट टेस्ट क्रिकेट ही है, टेम्परामेंट नज़र आ रहा है, टेक्निक का पता चल रहा है कि बैट्समैनों की कैसी है, और जो ग्रेट प्लेयर्स हैं जैसे परफॉर्म किया ग्रेट प्लेयर्स ने, लाइक।
जो रूट ने जैसे 200 किया अपना 100 टेस्ट मैच में चेन्नई में, पहले दूसरे मैच में आप देखें कि रोहित शर्मा ने अपनी क्लास दिखाई ग्रेट प्लेयर होने की। विराट कोहली ने कैप्टनसी जैसे की है, नज़र आया है कि ज़बरदस्त कप्तान है। जो पहले मैच में गलतियाँ की वो रिपीट नहीं हुई, टॉस भी जीता, टीम ने अच्छा टोटल भी किया। अश्विन की ऑलराउंड परफॉर्मेंस, पंत की ऑलराउंड परफॉर्मेंस, विकेट कीपिंग ज़बरदस्त रही है उसकी इस टेस्ट मैच में, और बैटिंग भी बड़ी ज़बरदस्त रही है, तो जिसकी वजह से टीम इंडिया जीती है और मोमेंटम बड़ा ज़बरदस्त मिला अब इंडियन टीम को। तो तीसरे टेस्ट मैच मैच में बड़ा काम आएगा। तो लेट्स सी तीसरे टेस्ट मैच में क्या होता है। अंडर लाइट है टेस्ट मैच, टॉस बड़ा वाइटल होगा। जैसे इस मैच में टॉस वाइटल था, पहले मैच में टॉस वाइटल था, जो टॉस जीतता है वो उसके लिए ज़रा 60-70% चांसेस हो जाते हैं जीतने के, जो नज़र भी आता है इंडिया में। तो फोकस और जैसी परफॉर्मेंस है यही परफॉर्मेंस दोबारा रिपीट करें, इस परफॉर्मेंस को भूल के अब इंग्लैंड टीम को उठने नहीं देना, ये अप्रोच होनी चाहिए। और इंग्लैंड टीम ने कैसे उठना है, इतनी एबिलिटी उनमें भी है, जैसे इंडिया ने कम बैक किया उनमें भी है, वो भी कम बैक कर सकते हैं इंग्लैंड टीम। जैसे उनके पास जो रूट की फॉर्म लगी हुई है, बेन स्टोक्स जैसे प्लेयर्स हैं, जॉनी बेयरस्टो आया स्क्वाड में, जोफ्रा आर्चर आया, जिमी एंडरसन आया, तो ये प्लेयर्स आए हैं और जैक क्रॉली भी आया स्क्वाड में, उन्होंने अनाउंस किया। अनफॉर्चुनेटली मेरा नहीं ख्याल कि मोइन अली है, डॉन बेस्ट को उन्होंने दोबारा रिकॉल किया तीसरे टेस्ट मैच के लिए। तो उन्होंने रोटेशन पॉलिसी रखी हुई है, इसका फ़ायदा डेफिनेटली इंडियन टीम को होगा। उन्होंने इतनी ज़्यादा अपनी चेंजिंग करनी नहीं है, विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ पिच को देख के वो टीम बनाएंगे जैसे इस टेस्ट मैच में बनाई है। तो फ़ायदा भी होगा इंडियन टीम को और चांस भी है इंडियन टीम के पास ये सीरीज़ जीतने का और फाइनल खेलने का। तो गुड लक बहुत टीम, और देखते हैं कि तीसरे टेस्ट मैच में क्या रिजल्ट आता है, कौन अच्छा खेलता है।